Hello friends, welcome to my channel. आज हम pani puri का पानी बनाने की recipe जानने वाले हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पुदीना, हरा धनिया, दो हरी मिर्च, इसके साथ मैंने थोड़ी सी अजवाइन ली हुई है और एक लौंग ली है, थोड़ा सा जीरा, अदरक और काली मिर्च। इसमें से अजवाइन, जीरा और काली मिर्च को मैंने भून लिया है। अब पुदीना और हरा धनिया हमें तोड़कर अच्छी तरह से धो लेना है। इसके बाद हमें इसे मिक्सी में डाल देना है। इसके साथ ही ये लौंग जो हमने भून ली थी, अजवाइन, जीरा और काली मिर्च, इन सभी चीज़ों को, और यहाँ मैं एक हरी मिर्च अभी डाल रही हूँ और अदरक के टुकड़े। यहाँ मैंने काला नमक इस्तेमाल किया है। ये मैंने एक चम्मच काला नमक लिया है। अब इन सारी चीज़ों को मैंने पीस लिया, क्योंकि ये बहुत गाढ़ा है इसलिए मैं इसमें पानी मिला रही हूँ। इसके साथ मैंने कुनकुने पानी में इमली आधे घंटे पहले भिगो दी थी और इसमें से मैंने बीज निकाल लिए थे। अब इसे हमें कुछ देर मिक्सी में चलाकर पीस लेना है और फिर इसे अच्छी तरह से एक छलनी से छान लेना है। यहाँ मेरे पास सीधी छलनी है इसलिए मैं इसी से छान रही हूँ। इसे एक कटोरे पर इस तरह मैंने रख दिया और अब इस पल्प को इसके ऊपर डालकर धीरे-धीरे हाथों से मसलकर इसे छान लेना है और ये ऊपर का रेशा हमें फेंक देना है। अब इसे हमें इस हरी धनिया वाले जो पेस्ट बनाया था हमने उसमें मिला देना है। यहाँ मैंने गुड़ लिया हुआ है। इस गुड़ को अच्छी तरह से कूटकर कुनकुने पानी में हमें इसे भिगो देना है और कुछ ही देर में ये इसमें मिक्स हो जाएगा। इसे भी हमें इस चटनी में मिला देना है। इसे हमें छान लेना है क्योंकि कई बार गुड़ में छोटी-छोटी पत्थर की कणियाँ होती हैं। ये हमारा पानी रेडी हो गया है। यहाँ इसके साथ चने की सब्ज़ी, थोड़ी सी बारीक सेव और यहाँ मैंने दो तरह की पूरियाँ बनाई हुई हैं, गोल और चौकोर। इसका वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और भी इसी तरह की टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।